पेट्रोल डीजल वा सरसो तेल के मुल्य में बेतहासा वृद्धी के खिलाफ कॉंग्रेस का प्रतिकात्मक विरोध प्रदर्शन सुक्रवार को देश भर में पेटरोल डीजलवा सरसो तेल के मुल्य में बेतहासा वृद्धी के खिलाफ कॉंग्रेस पार्टी ने प्रतिकात्मक विरोध प्रदर्शन किया अखिल भारतिय कॉंग्रेस कमिटी एवं जारकन प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी के अध्यक्ष डॉक्टर रामेश्वर उराओं के निर्देशा नुसार धनबाज जीला कॉंग्रेस कमिटी के कारेकारी अध्यक्ष रविंद्र वर्मा के नित्रितों में कोर्ट रोड इस्थित Greenview पेट्रोल पम्प के सामने विरोध प्रदर्शन किया गया। विरोध प्रदर्शन कार्यकम के दर्मेयान COVID-19 के नियमों का पूर्णताह पालन किया गया। अविंद्र वर्मा ने कहा भाजपा सरकार के द्वारा पेट्रोल डीजल के मोलियों में बेताहासा व्रिधि किये जाने एवं भाजपा सरकार के द्वारा की जा रही जनता से लूट के खिलाफ पूरे देश के पेट्रोल पंपों के सामने प्रतिकात्मक विरोध प्रदर्शन एवं इंधन के कीमतों में की गई इस बढ़ोतरी को अविलंब वापस लेने की मांग की गई या प्रतिकात्मक विरोध प्रदर्शन पूरे जीले में प्रत्ते प्रखंड में किया गया उन्होंने कहा धनबाद सहित कई जीलों में प्रत्रोल प्रती लीटर 100 रुपय के आखड़े को छू लिया है केंद्र की मोधी सरकार आम जनता से जूठे वादे कर सत्ता में आई तेलहन दलहन में अप्रत्याशत उत्पादन के बावजूद दाम बढ़ना समझ से परे पीम मन की बात करते हैं जबकि जनता की मन की बात से उन्हें कोई लेना देना नहीं है केंद्र सरकार अविलंब तेल के दाम को नियंतरित करे इस विशेश विरोध प्रदर्शन में उपस्थित कॉंग्रेस नेता प्रभाद सुरोलिया ने कहा कि पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ने से हर चीज की कीमत में बढ़ोतरी हुई है ट्रांस्पोर्टिंग का खर्चा बढ़ा है फैक्ट्रियां भी इससे खासा प्रभावित हुआ है कारेक्रम में राजिश्वर सिंग यादव, सीता राना, सहित कई कॉंग्रेस जन उपस्थित थे कि रोध परदर्शन कर रहे हैं कि पेट्रोलियम पर रात में जो रेट बढ़ रही है उसको बापस ले केंद्र सब्सक्राइब क्या लग रहा है इस तरह का जो आपका जो मांग है क्या हो पाएगा अगला रहने की चावाँ अगला अब जो हमारा केंद्री कमिटी करें कि उसके रहा हम लोग रहा है शंकर प्रजापती कारकारी आपके शन्वाजिला कॉंगा